नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे, इस टॉपिक के लिए काफ़ी सवाल आए थे कि हमारे जो परिजन होते हैं, जो कि स्वर्ग लोक सिधार चुके होते हैं, या जो हमारे मृत परिजन होते हैं, दोस्त होते हैं, या कोई रिश्तेदार होता है जो बार बार हमें जो है सपने में दिखाई देता है, या हमें उसकी जो है बहुत याद आती है एकदम से। और कई सवाल आए थे कि हम जो है हमारे मृत परिजनों की जो चीज़ें होती हैं, जैसे जो उनका बिस्तर होता है, उनके कपड़े होते हैं, या उनकी जो बहुत फेवरेट चीज़ें होती हैं, उनका हम क्या करें। तो सबसे पहले आपसे यही चर्चा करते हैं कि अगर मृत परिजन जो है, जो अभी-अभी स्वर्ग सिधारे हैं, या आपके पास उनकी जो चीज़ें पड़ी हैं, उनका हमें क्या करना चाहिए। अगर कोई परिजन या हमारा रिश्तेदार जो मृत हो चुका है और उसकी कोई फेवरेट चीज़ होती है, जैसे कई बार आपने देखा होगा कि किसी का बहुत फेवरेट पेन होता है या कोई किताब होती है या कपड़े होते हैं जिन्हें वो बार-बार यूज़ करते हैं, तो उन्हें जो है हमें दान दे देना चाहिए, उन्हें हमें अपने घर में नहीं रखना चाहिए। परंतु किन्हीं वजहों से अगर वो चीज़ें आप दे नहीं सकते हैं, तो जब भी आप उस चीज़ को रखेंगे तो आप सदैव जो है उसे साउथ की दिशा की कोई अलमारी में रखेंगे। उसके अलावा उसके साथ में आप कभी भी उनकी तस्वीर नहीं रखेंगे, इस बात का सदैव ध्यान रखें। और आप जो है उन चीज़ों को एक पॉलीथीन में या किसी डब्बे में बंद करके रख दीजिए, और जब भी उसे खोलेंगे या उन्हें देखेंगे तो सदैव प्रसन्नचित्त होकर ही देखें, उन्हें उसी भाव से देखें जैसे आप बहुत प्रसन्न मुद्रा में उन्हें देख रहे हैं। दिल जब आपका खुश हो तभी देखें, कभी भी दुखी मन से या बहुत ज़्यादा याद करते हुए उन चीज़ों को आपको नहीं देखना है, इस बात का आप ध्यान रखें। अन्यथा जो है ऐसा कहा जाता है, हमारे जो परिजन होते हैं या जो हमारे रिश्तेदार जो होते हैं, उन्हें कष्ट होने लगता है। तो आप जितने प्रसन्न होकर उन्हें याद करेंगे उतने ही वो प्रसन्न होंगे तथा वो आपको देखकर भी जो है उतने ही ज़्यादा खुश होते हैं। इसके अलावा जब उनके बिस्तर होते हैं या स्पेशली जो बेड होता है, जो लास्ट टाइम के जो उनके बेड होते हैं जिन पर उन्होंने अधिकतर अपना समय बिताया हुआ होता है, उन्हें हमें कभी भी अपने घर में नहीं रखना चाहिए। उन्हें आप किसी भी ज़रूरतमंद को दे दीजिए, जिन्हें ज़रूरत हो उस चीज़ की, तो आप जो है वो चीज़ें उन्हें दे दीजिए। आपको कभी भी जो उनका कंबल, बेडशीट्स, पिलो जो होते हैं या पिलो केस होते हैं या उनका जो गद्दा होता है, उसे हमें अपने घर में कभी भी नहीं रखना चाहिए। उसे आपको जो है बिल्कुल दान कर देना चाहिए। यही सबसे बड़ा जो है नियम होता है। इसके अलावा हमें कई बार हमारे जो माता-पिता या पितृजन जो होते हैं या रिश्तेदार होते हैं, हमारा कोई बहुत प्रिय दोस्त होता है जो हमें सपने में दिखाई देता है, उनकी मृत्यु के बाद। तो अगर वो सपने में आपको दिखाई देते हैं, जैसे अगर वो आपको एक बार दिखे हैं और खुश दिख रहे हैं तो कोई बात नहीं है, वो हम कई बार जो है उन्हें याद करते हैं या हम उस चीज़ को सोचते हैं, किन्हीं यादों में चले जाते हैं जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो है उन्हें कैच कर लेता है, जिसकी वजह से कई बार जो है वो हमें सपने में दिखाई दे जाते हैं। परंतु वो जब है बार बार आपको दिखाई देते हैं तो आपको इस बात पर गौर करना है कि जब वो आपको दिख रहे हैं तो वो कैसे दिख रहे हैं, वो आपके साथ हैं, वो आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, या वो प्रसन्न हैं, या वो दुखी हो रहे हैं, वो किसी चीज़ को खा रहे हैं, या वो कहीं जा रहे हैं, आपके साथ हैं या किसी और के साथ हैं। आपको जो वो सपना है, अगर वो आपको बार बार एक ही रूप में थोड़ा चेंज होगा उस सपने में, परंतु जो उसका पूरी स्टोरी होगी वो कंटिन्यू एक ही तरीके से दिखाई देगी, तब आपको उस चीज़ पर गौर करना है और ध्यान दीजिए कि वो उस सपने में बार बार एक ही चीज़ क्या रिपीट हो रही है। फिर उसके बाद जो है आपको पता लगेगा कि वो क्या संकेत दे रहे हैं। और जहाँ तक हो, अगर आपको बार बार यही सपना दिखाई देता है तो आपको क्या करना है, उनके नाम की अगरबत्ती जला दीजिए, थोड़ी देर मेडिटेशन कर लीजिए, उनके लिए आप जो है प्रार्थना कर लीजिए, उनके नाम का आप जो है भोजन कौवों को दे सकते हैं, या आप जो है उनके नाम जो उनका फेवरेट भोजन हो, जैसे जो हमारे परिजन होते हैं या हमारे रिश्तेदार होते हैं या हमारे माता पिता, जो भी जो स्वर्ग सिधार चुके होते हैं, उनका जो भी फेवरेट भोजन हो, अगर वो सपने में आपको बार बार दिखाई देते हैं या आपको संकेत मिलते हैं बार बार, तो उनका जो फेवरेट भोजन होता है जो काफ़ी पसंद करते थे, जैसे कई लोगों को मीठा भोजन पसंद होता है, मीठे में उन्हें कौन सी मिठाई पसंद थी, या अगर वो सिर्फ रोटी खाते थे तो उनकी कौन सी फेवरेट सब्जी थी, या जो भी उनका कुछ भी फेवरेट भोजन हो वो आप जो है शुद्ध होकर बनाइए, किचन को साफ़ कर कर बनाइए और उसके बाद उनके नाम का जो है आप कौओं को या गाय को खिला दीजिए और प्रार्थना कीजिए कि ये जो है हम हमारे, आप अपने रिश्तेदार या जो भी आपके मृत परिजन हैं उनका नाम लीजिए, इनके नाम से आपको खिला रहे हैं, कृपया उनके मन को शांति दीजिए और ये भोजन जो है उन्हें ही जाकर मिले। ऐसी आप प्रार्थना करते हुए गाय के जो शरीर होता है उस पर हाथ फेरिए और कौवों को अगर देते हैं तो हाथ जोड़कर आप जो है ये प्रार्थना कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे भाइयों और बहनों, आपको जब भी अपने परिजनों की याद आती है आपको कभी भी दुखी नहीं होना है, क्योंकि हम जब दुखी होते हैं उनके नाम को लेकर, मैं समझती हूँ कि हमें बहुत लगाव होता है, हमारा दिल रोता है या हम बहुत ज़्यादा याद करते हैं अपने प्रियजनों को, परंतु आपके द्वारा एक एक आंसू जब बहता है तो उतना ही कष्ट उनकी आत्मा को जाता है। तो आप उन्हें कष्ट ना पहुंचाएं, उन्हें आसानी से मोक्ष की प्राप्ति कर लेने दें, क्योंकि आप अपना जीवन जो है जी रहे हैं, आप अपने कर्म कर रहे हैं, आपकी दिनचर्या है, आप जैसे उन्हें आपने याद किया है तो कुछ देर बाद आप अपने किन्हीं दूसरे कामों में लगकर अपना जो है ध्यान इधर उधर कर लेंगे। परंतु जो हमारे मृत परिजन होते हैं, जो स्वर्ग सिधार चुके होते हैं या जो मोक्ष की प्राप्ति के लिए बैठे हैं, उनको जब आप बार बार याद करते हैं, उन्हें देखते हैं, उनकी चीज़ों को देखकर आंसू जितना बहाएंगे आप, उतना ही ज़्यादा उन्हें मोक्ष मिलने में जो है दिक्कत आएगी, उन्हें कष्ट होगा। इसीलिए जब भी कोई हमारे स्वर्ग सिधारते हैं परिजन, तब हम जो है उनके नाम की पाठ करवाते हैं, पूजा करवाते हैं, ताकि उन्हें जो है मोक्ष मिले। परंतु पाठ पूजा भी तभी लगती है, जैसे आप इसे एक एग्जाम्पल के रूप में लीजिएगा, किसी की माता जी जो हैं या उनके जो फादर साहब हैं, जब उनकी डेथ होती है और उसके बाद जो है पुत्र या पुत्री उन्हें बहुत दिल से याद करता है, तो आप भले आप उन्हें याद कर रहे हैं, आप बहुत रो रहे हैं उन्हें लेकर, आप दिन रात रोए जा रहे हैं, रोए रहे हैं, आप अपना कोई काम करते हैं तो बार बार उनकी याद आ रही है, परंतु आप बहुत रो रहे हैं, बहुत दुखी हो रहे हैं। तो ऐसे में किया हुआ कोई भी पूजा पाठ जो है उन्हें मोक्ष प्राप्त नहीं करने देगा, क्योंकि आप उनके ही जो है एक अंग हैं, आप उनका ही जो है खून है, और आप जब उन्हें फील करेंगे, उन्हें याद करेंगे, तो उन्हें कहीं ना कहीं मोक्ष प्राप्ति में जो है अड़चन आएगी, उन्हें कष्ट मिलेगा तथा वो आपको छोड़कर जा नहीं पाएंगे। तो वो तो जो है असहाय है, वो कोई मदद नहीं कर सकते, वो कोई पूजा पाठ कर्म कांड नहीं कर सकते हैं, परंतु ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको जो है, आपको इसी शरीर में रहना है, आपको यहीं जीवन बिताना है, आपके पास दूसरे कर्म है करने के लिए। आप अगर उनकी याद आती है तो उनके नाम की पूजा करिए, मेडिटेशन करिए, दुखी होकर याद मत करिए, सुखी होकर उन्हें धन्यवाद दीजिए। आप अपने फादर साहब या अपनी मदर या अपने बच्चों के नाम की जो उनकी बहुत अच्छी चीज़ें आपको याद आती हैं, आप उनके लिए उन्हें thanks करिए। आपके पापा ने, आपके फादर साहब ने, आपकी मदर ने, आपकी माता जी ने जो आपके लिए अच्छे काम किए हैं उनके लिए उन्हें धन्यवाद दीजिए। जो उन्होंने पूरा जीवन आपके लिए अपना न्यौछावर किया है उनके लिए उन्हें धन्यवाद दीजिए। कोई रिश्तेदार आपको अगर बार बार सपने में दिखाई देता है तो उनकी अच्छी बातों को याद कीजिए कि उन्होंने हमारी ऐसे मदद की थी, या उस समय पर मुझे ज़रूरत थी तो वो मेरे पास आए थे, या हम इस तरीके से अच्छी बातें करते थे। आपको उन चीज़ों पर ज़्यादा गौर देना है, इन चीज़ों पर गौर नहीं करना है कि मुझे उनकी याद आ रही है। आप जितने आंसू बहाएंगे उतना ही कष्ट वो जो है झेलेंगे तथा उतना ही उन्हें जो है मोक्ष प्राप्ति में कष्ट मिलेगा तथा संकट आएगा। अब जब हम अपने मृत परिजनों को याद करते हैं या उनकी चीज़ों के बारे में, जैसे मैंने बताया कि आपको उन्हें सहेज कर नहीं रखना है, जितना हो सके उन्हें फ्री कीजिए। आप अगर किन्हीं वजहों से उन्हें रखना चाहते हैं, जैसे मैंने पहले कहा, तो आप जो है कम चीज़ों को रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को और अपने पास ना रखें। इस बात का सदैव ध्यान रखें, भले वो कितने भी प्रिय हों, कितने भी वो, आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप उन्हें मोक्ष प्राप्ति में मदद करें।
उनके जो भी ग्रंथ का वो लास्ट समय में अगर पाठ करते थे, पूजा पाठ में अगर उनका ध्यान था, तो उन्हीं को जो पसंद हो, जैसे जिस भी भगवान को मानते थे या जिस भी ईश्वर की वो प्रार्थना करते थे, जो भी पाठ, जैसे कई लोग गायत्री मंत्र का पाठ बहुत ज़्यादा करते हैं, तो उनके लिए आप रोज़ पंद्रह मिनट दस मिनट गायत्री मंत्र का जाप जो है अपने घर में लगा लीजिए, सीडी लगा लीजिए, कैसेट लगा लीजिए। या अगर वो रामायण सुनते थे तो आप रामायण लगा लीजिए, सुंदरकांड सुनते थे तो सुंदरकांड लगा लीजिए, या अगर वो गुरबाणी सुनते थे तो आपका फ़र्ज़ है सुबह के समय जो है आप गुरबाणी का पाठ अपने घर में चलाइए, सुखमनी साहब का पाठ आप चलाइए। अगर वो चर्च में जाते थे तो आप चर्च में जाकर उनके नाम की जो है प्रेयर्स कर सकते हैं। आप यहाँ पर मेरा ये बोलना है कि धर्म मैटर नहीं है, आप इस बात का ध्यान रखें कि वो किस चीज़ को ज़्यादा पसंद करते थे, ताकि अगर वो बार-बार आके आपको सपने में कुछ बता रहे हैं, यानी आपका कनेक्शन है उनसे, कनेक्शन होने पर ही जो है वो सिर्फ आपको ही दिखाई दे रहे हैं, वो आकर आपको कुछ संकेत देना चाह रहे हैं, परंतु सीमाएं होती हैं, जैसे इंसान की कुछ सीमाएं हैं वैसे ही हमारे मत परिजनों की कुछ सीमाएं हैं जिन्हें वो लांघ नहीं सकते हैं। तो वो कुछ व-, किसी किसी इशारे से आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, आपको उन इशारों को समझना है और उन्हें मोक्ष की तरफ आपको जाने, मतलब आप उन्हें, उनका रास्ता जो है आप बन सकते हैं, क्योंकि आप अभी इंसान के शरीर में हैं। तो आप जो है धर्म कर्म करिए उनके नाम का, आप पूजा पाठ करिए, अगरबत्ती, एक अगरबत्ती भी लगा देंगे दिन भर में उनके नाम की, उन्हें याद कर लेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। अब आप जो है मृत परिजनों की तस्वीरें कहाँ लगाएं या हमें उनकी कितनी तस्वीरें रखनी चाहिए? देखिए, हमें जो है अपने मृत परिजनों की तस्वीर कभी भी किचन में नहीं लगानी चाहिए। मंदिर में हमें जो है हमारे परिजनों की तस्वीर या फ़ोटो नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि वो भी मानव थे, मनुष्य थे, उनके हाथ से भी कभी ना कभी कोई ना कोई पाप ज़रूर हुआ होगा, तो हमें उन्हें कभी भी भगवान के साथ नहीं रखना है। इसके अलावा जो सबसे बेस्ट डायरेक्शन जो कि आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त करवा सके, वास्तुशास्त्र में ऐसी दिशा बताई गई है जिसके द्वारा आप जो है उनका आशीर्वाद या कह सकते हैं कि उनके जो है मोक्ष के रास्ते खोल सकते हैं, उन्हें पॉजिटिव एनर्जी का जो संचार है वो अपने घर में कर सकते हैं। क्योंकि अगर गलत दिशाओं का चयन फ़ोटो लगाने के लिए भी करते हैं, जैसे मैंने कहा किचन में अगर आप लगा देते हैं या अपने खुद के बेडरूम में अगर आप लगा देते हैं, तो ये आपको भी पाप का भागी बनाएगा, ये कहीं ना कहीं आपके लिए भी दुविधा का कारण बन सकता है। तो आपको कहाँ लगानी है? सबसे पहले जो पश्चिम और दक्षिण दिशा के बीच का नैऋत्य कोण होता है वहाँ लगाना सबसे बेस्ट होता है। तो इसे कैसे कहेंगे, ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन कहलाई जाती है, जो कि साउथ और वेस्ट के बीच में आती है। मैं इंग्लिश में भी इसलिए बता देती हूँ क्योंकि कई बार जो है इसके सवाल आते हैं कि दक्षिण पश्चिम दिशा कौन सी है या जो कॉर्नर है वो कौन सा बनता है। तो कंपास जो है आपको इजीली आपके मोबाइल फ़ोन में या मैग्नेट कंपास जो आते हैं आप ले सकते हैं। और इसके बाद आपको जो है साउथ वेस्ट जो डायरेक्शन रहती है, जो साउथ और वेस्ट के बीच की रहती है, वहाँ पर आपको जो है उनकी तस्वीर लगानी है। जैसे मैंने आपको आपको याद होगा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि जो उनका सामान है वो भी हमें साउथ की डायरेक्शन में ही रखना है, क्योंकि वो डायरेक्शन जो है काफ़ी प्रबल मानी जाती है तथा वो जो डायरेक्शन रहती है इन कर्मकांड के लिए बेस्ट मानी जाती है। तो उसी दिशा में आपको उनके जो भी संभाल कर सामान रखना है वो रख सकते हैं, परंतु मैं कहूँगी ज़्यादा सामान उनके नाम का इकट्ठा ना करें। ख़ास तौर पर उनके जो जूते चप्पल और जो उनके अंतरीय वस्त्र होते हैं उन्हें आपको बिल्कुल भी संभाल कर नहीं रखना है। और वस्त्र भी अगर आपको रखने हैं तो केवल एक जोड़ी वस्त्र और जो कि नया हो उस हिसाब से रखना है। काफ़ी पहना हुआ या जो काफ़ी पुराना हो उसे आपको संभाल कर नहीं रखना है। उनके जो टॉवल्स वगैरह होते हैं वो भी आपको संभाल के नहीं रखने हैं। वो सभी चीज़ें जो हैं आपको दान कर देनी है। और यहाँ पर अगर आपको उनकी शांति के लिए आपको कोई कार्य करना है तो केवल छोटा सा कार्य होता है। अमावस्या वाले दिन आप महीने में जितनी भी अमावस्या पड़ती हैं, कोई भी अमावस्या पड़े, आप उस दिन जो है थोड़ी सी खीर बनाकर आप गरीबों में दान कर सकते हैं, या आप कौओं को खिला सकते हैं, आप गाय माता को खिला सकते हैं, पूरी बना सकते हैं साथ में, क्योंकि तला हुआ भोजन जो है पितरों के नाम से अगर निकालते हैं तो वो भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो आप जो है पूरी और खीर का भोग जो है आप लगा सकते हैं। और ये कार्य अगर आप हर महीने भी कर लेंगे तो भी आपके पितरों को जो है शांति प्राप्त होगी या मोक्ष की प्राप्ति होगी। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।